हेलो व्यूअर्स, ASHISH VYAS आप सबका ASTROLOGER. दोस्तों यहाँ आज हम बात करेंगे मार्केट अब सत्रह हज़ार कब जाएगा, क्योंकि सोलह हज़ार का तो ऑलरेडी प्रेडिक्शन मैंने किया है, इसी मंथ में सोलह हज़ार मार्केट आएगा। दूसरा एक प्रेडिक्शन किया था पंद्रह जून से तीस जून के बीच में मार्केट में छोटा सा करेक्शन आएगा, जो आज सौ पॉइंट आपने देखा भी। और उसके सामने ये भी कहा है कि कोई पुट लेके मत बैठ जाएगा, कोई बहुत बड़ा करेक्शन नहीं है, नॉर्मल करेक्शन है जिसमें आपको अगेन एंट्री करनी है। ठीक है दोस्तों, लेकिन सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। डिस्क्रिप्शन में दूसरा चैनल है, डिस्क्रिप्शन में दूसरा चैनल है जिसके अंदर आप उसे भी सब्सक्राइब करें, ठीक है। और मेरा फाइव स्टार ग्रुप को स्पेशली ज्वाइन करने के लिए यहाँ मुझे व्हाट्सएप करें triple nine eight four nine seven eight double zero पे। ये ग्रुप में मैं आपको इन्वेस्टमेंट रिगार्डिंग सर्विसेज दूंगा। यहाँ आपको अगले इकतीस दिसंबर दो हज़ार पच्चीस तक stock market regarding, investment regarding services रहेगी, म्यूचुअल फंड रिगार्डिंग सर्विसेज रहेगी, और आपका यहाँ पर कुंडली के रिगार्डिंग में अगले यहाँ पर पाँच साल का प्रेडिक्शन अनलिमिटेड दूंगा। तो तीनों सर्विसेज मेरे पैकेज में रहेगी, तो ये मुझे आप व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं। अब बात करेंगे मार्केट आगे कैसा रहेगा। I am sure आज मार्केट जो हंड्रेड पॉइंट डाउन हुआ है, आपको बहुत सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आए होंगे, मार्केट डाउन होगा पंद्रह पाँच सौ, पंद्रह हज़ार। पिछले मैं काफ़ी टाइम से देख रहा हूँ, मैंने बहुत सारे वीडियोस भी देखे यूट्यूब पे, कोई भी वीडियो मुझे पॉजिटिव नहीं दिख रहा है, हमेशा लोग नेगेटिव बातें करते हैं। पता नहीं शायद चौदह हज़ार आठ सौ से पंद्रह हज़ार आठ सौ मार्केट आ गया, लेकिन मैंने अभी तक कोई पॉजिटिव वीडियो नहीं देखा जिसमें कोई पॉजिटिव प्रेडिक्शन कर रहा हो। मार्केट आगे भी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही बढ़िया है। वर्ल्ड में क्या हो रहा है, बहुत सारी चीज़ें, एस्ट्रोलॉजी का यही फ़ायदा है। क्या होता है कि चार्ट देखने वाला या फंडामेंटल जो एनालिसिस करता है वो सब लोग सामने की चीज़ों को देखते हैं। इसको आप ऐसे समझिए कि जैसे ASTROLOGER जो होता है वो ड्रोन कैमरे से देखता है ऊपर से, और वो बहुत ही इजीली पूरी चीज़ को एसेस कर सकता है। तो यहाँ फंडामेंटल अपनी जगह है, चार्ट अपनी जगह है, लेकिन एस्ट्रोलॉजिकल टर्म्स में बात करूँ जो अब तक मेरा परफेक्शन रहा है प्रेडिक्शन में, मार्केट में जो वॉलेटिलिटी है या जो ये ऊपर नीचे है, ये जो मेरा प्रोनाउंसिएशन का भी कई बार गलतियाँ हो जाती है, वॉलेटिलिटी वॉलेटिलिटी या <laughs> कई बार लिंक्डइन में भी एक बार एक बंदे ने कहा था सर रेमेडीज़ का स्पेलिंग आपका गलत है, आप इंटरनेशनल ASTROLOGER हो फिर भी इंग्लिश में गलती। तो मैंने उसको बहुत अच्छा रिप्लाई किया था कि दोस्त जब आप कॉलेज में इंग्लिश पढ़ रहे थे तब मैं एस्ट्रोलॉजी सीख रहा था, तो आप अपनी इंग्लिश से लोगों को इम्प्रेस करते हैं, मैं लोगों को एस्ट्रोलॉजिकल सपोर्ट करके हेल्प करके इम्प्रेस करता हूँ। तो है भाई, यहाँ पर मार्केट में जो उतार चढ़ाव है, वॉलेटिलिटी या वॉलेटिलिटी जो भी है, ये पच्चीस जुलाई तक रहेगा। तो अप्स एंड डाउन्स पच्चीस जुलाई तक रहेगा। और जिन लोगों को डर लग रहा है मार्केट से, भाई वो लोग दूर रहे। स्पेशली ट्रेडर्स से तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, ट्रेडर्स डरपोक नहीं होते। इन्वेस्टर मैंने ज़्यादातर डरपोक देखे हैं जिनको रेड यहाँ पर थोड़ा भी मार्केट डाउन होगा और घबरा जाएंगे। तो वो इन्वेस्टर को मेरी सलाह है कि जिन्होंने ऐसा मार्केट कभी देखा नहीं, जिन्होंने कभी 2008 की मंदी नहीं देखी, हर्षद मेहता वाला टाइम नहीं देखा, केतन पारेख वाला टाइम नहीं देखा, छोटा मोटा भी करेक्शन नहीं देखा, यार 2020 की मंदी भी ठीक से नहीं देखी, वो लोग दूर रहे। क्योंकि ऐसे लोगों को हमेशा घबराहट रहेगी, मार्केट थोड़ा भी डाउन जाएगा घबराएंगे। तो यहाँ आगे का जो मार्केट है उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जिनको डर लग रहा है कि क्योंकि बहुत मार्केट ऊपर है तो वो लोग अपना पोजीशन बहुत कम ही रखें, क्योंकि वो लोग सहन नहीं कर पाएंगे। मार्केट में थोड़ा भी डाउन ट्रेंड आएगा घबरा जाएंगे। और आजकल चारों तरफ इतने वीडियो, मैं अपने प्रिडिक्शन से कम परेशान रहता हूँ, मेरे प्रिडिक्शन के ऊपर भी लोग बहुत सारे क्वेश्चन पूछते हैं, मैं क्लैरिफिकेशन देता हूँ, लेकिन दूसरों के प्रिडिक्शन को समझाने में मेरा मतलब दूसरों के जो प्रिडिक्शन होते हैं मार्केट बारह हज़ार जाएगा तेरह हज़ार जाएगा, तो उनको समझाने में ज़्यादा परेशान रहता हूँ। तो आज मैं अगर आपको बोलूँगा सत्रह हज़ार मार्केट जाएगा तो आप लोगों को वो इतना कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर मैं अभी बोल दूँ कि मार्केट तेरह हज़ार जाएगा चौदह हज़ार जाएगा तो आप लोग इतना इतना घबरा जाएंगे या इतना सारे ट्रेडर्स जो है वो पुट वाली पोजीशन पहले ले लेंगे, सेल कर लेंगे निफ्टी, <clears throat> लेकिन बाय करने के लिए इतने इंटरेस्टेड नहीं रहेंगे। तो हमेशा नेगेटिविटी को लोग ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं, पॉजिटिविटी को कम करते हैं। हमारी गलती लोग जल्दी दिखाते हैं, हमारी अच्छी चीज़ों को जो लोग जल्दी नहीं दिखाते। तो ये सब चीज़ें लाइफ में रहेगी। अभी आगे का जो सिनारियो है, मॉरल ऑफ द स्टोरी, ज़्यादा कहानी कहना मेरी आदत नहीं, तो मॉरल ऑफ द स्टोरी ये है कि सत्रह हज़ार मार्केट कब जाएगा, तो पच्चीस जुलाई तक मार्केट में प्रॉब्लम है। पंद्रह जून से तीस जून के बीच में छोटे मोटे करेक्शन, पंद्रह जुलाई से यहाँ पर पच्चीस जुलाई या मैक्सिमम तीस जुलाई में थोड़ा पाँच दिन और बढ़ा देता हूँ, क्योंकि शेयर्स ये कुंडली के हिसाब से चीज़ें कभी एक दो दिन आगे पीछे होती है। तो यहाँ पर पंद्रह जुलाई से तीस जुलाई तक मैक्सिमम मार्केट में अप्स एंड डाउन्स रहेंगे। ये अप्स एंड डाउन्स मार्केट को सत्रह हज़ार जाने में रोकेंगे। अगर इससे पहले सत्रह हज़ार चला गया तो मतलब समझ लीजिए कि मेरी एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा फास्ट है मार्केट और बहुत अच्छा रिटर्न देगा मार्केट, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि इतना फास्ट जाएगा। तो पच्चीस जुलाई या तीस जुलाई इसको क्रॉस करने के बाद मार्केट में SHARE मार्केट और स्पेशली निफ्टी को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगा। निफ्टी फिर फटाफट सत्रह हज़ार पहुँचेगा और अक्टूबर में जब गुरु रेट्रोग्रेड से सीधा चलेगा तब तो कोई हद नहीं रहेगी। और ये जो लोग अदानी वदानी से डर रहे हैं उन लोगों को भी बता दूं, अदानी का कोई टेंशन नहीं है, शांति से वेट करें, अदानी का शेयर प्रॉपरली नीचे आ जाए, उसके बाद उसमें आराम से पोजीशन बनाए। पहले जैसा फास्ट रिटर्न शायद ना मिले लेकिन रिटर्न मिलेगा, तो इतना घबराने की बात नहीं। अदानी के शेयर जिन्होंने होल्ड किए वो भी डरे मत, लोअर सर्किट लग रहा हो तो भी मत डरे, बाकी सारे शेयर्स ऊपर आएंगे। मेटल वाले, स्टील, मैंने उस दिन कहा था स्टील अच्छा रहेगा, वो अच्छा भी रहा। अभी चाइना से कोई न्यूज़ आई तो स्टील आज थोड़ा डाउन है, तो वो लोग घबराए नहीं, ये सब टेम्प्ररी है, सारी चीज़ें ऊपर ही है।
कोई टेंशन वाली बात नहीं, स्टील भी ऊपर जाएगा। और ये बैंकिंग वाले भी जो रो रहे हैं कि यार बैंक निफ्टी बढ़ क्यों नहीं रहा है, तो वो भी बढ़ेगा। थोड़ा सा कोरोना के मामले एकदम एकदम सभी जगह से लॉकडाउन ख़त्म होने दीजिए, इकोनॉमी को थोड़ा ठीक होने दीजिए। इकोनॉमी के ग्रोथ के ऊपर बैंकिंग निभा हुआ है और बैंकिंग के ऊपर इकोनॉमी, तो दोनों एक दूसरे के साथ है। तो थोड़ा सा इकोनॉमी को सही होने दीजिए, बैंकिंग भागेगा, सोलह हज़ार मार्केट आएगा और अपना बैंक निफ्टी भी थर्टी सेवन से थर्टी एट थाउजेंड आएगा। तो कोई चिंता वाली बात नहीं है। आप सभी लोगों को पेशेंस रखना है और पॉजिटिव रहना है और पॉजिटिव ही ट्रेड करना है, नेगेटिव ट्रेड मत कीजिए। और जो भी छोटे मोटे करेक्शन आए उसको हेल्दी वे में लीजिए, उसको डर डरिए मत। मार्केट यहाँ वापस चौदह हज़ार आ जाएगा वैसा कुछ नहीं है, पंद्रह पाँच सौ, पंद्रह दो सौ, ये सब चीज़ें चलती रहेगी, इतना कोई टेंशन नहीं है। देखिए सौ पॉइंट मार्केट बढ़ने से किसी को फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन सौ पॉइंट घटने से इतने लोग डर जाते हैं। तो मुझे इसलिए इतने लंबे लंबे वीडियो बनाने पड़ते हैं, वरना एक मिनट से ज़्यादा मैं लंबा वीडियो बनाता ही नहीं हूँ। तो कोई खास डरने वाली बात नहीं है, अच्छे से लीजिए और शांति से होल्ड कीजिए। ये साल का यही मंत्र है। और जिन लोगों को ये मार्केट में सौ पॉइंट गिरने से भी डर लग रहा है ना, वो लोग नेक्स्ट ईयर तो बिल्कुल शक्ल ना दिखाए, क्योंकि नेक्स्ट ईयर बड़ा करेक्शन है, करेक्शन नहीं बोलते क्रैश है। और उस क्रैश में उनको आठ नौ महीने आराम से बैठे रहना है, कुछ नहीं करना है, क्योंकि मार्केट जब तक सही तरीके से नीचे नहीं गिरेगा, जो दो हज़ार आठ में गिरा था उस तरीके से मार्केट दो हज़ार बाईस में गिरेगा, और इतना स्लोली स्लोली गिरेगा कि आपका पेशेंस टेस्ट होगा। हज़ार पॉइंट गिरने के बाद फिर से पाँच सौ पॉइंट बढ़ेगा तो आपको लगेगा अब रिकवरी होगी शुरू, बट ऐसा कुछ नहीं है। मार्केट सही तरीके से नेक्स्ट ईयर गिरने वाला है और जब प्रॉपरली गिर जाए उसके बाद आपको इन्वेस्ट करना है। तो इस साल भी बेनिफिट लेना है, नेक्स्ट ईयर भी बेनिफिट लेना है, दोनों साल आपको बेनिफिट लेना है and you will get better result. ठीक है दोस्तों, बाकी का वीडियो बाद में बनाऊंगा, अभी वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, लोगों को सुनने में थोड़ा बोरिंग लगेगा। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी ये है कि मार्केट ये पंद्रह जून से तीस जून और पंद्रह जुलाई से तीस जुलाई के बीच में ज़्यादातर थोड़ा बहुत करेक्शन पाँच सौ से सात सौ पॉइंट, अभी नहीं नेक्स्ट मंथ में, अभी तो पाँच सौ तक का ही है, नेक्स्ट मंथ में थोड़ा ज़्यादा रहेगा पाँच सौ सात सौ। तो ज़्यादा चिंता नहीं करनी है, ये सब करेक्शन आते रहेंगे। इस ऐसे करेक्शन में अपने शेयर्स में अगर पैसे हो तो एवरेज कीजिए, वरना होल्ड कीजिए, कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। और इसमें इतना डरने वाली कोई बात है नहीं। और बाकी कुछ क्वेरी क्वेश्चन मेरे फाइव स्टार ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपको पूरा गाइड करूँगा, ठीक है। और कुछ क्वेरी क्वेश्चन हो तो पूछ लीजिएगा, बाकी मैं उसके ऊपर वीडियो बना लूँगा। और हाँ, ये जो कुछ लोग यूट्यूब पे आपको अलग-अलग वीडियोस बताएंगे, कंपनी के जो कुंडली बताएंगे, तो उन सबसे थोड़ा दूर रहिए। कंपनी की कुंडली बना के प्रिडिक्ट करना ये सब मूर्ख बनाने की बातें हैं, तो उसमें मत जाइएगा। कंपनी की कुंडली बनाइए या उसके एमडी की कुंडली बनाए, ये सब चीज़ें चलती रहती है मार्केट में। मार्केट में इंडिया की कुंडली से इंडिया के इकोनॉमी का प्रिडिक्शन हम इजीली कर सकते हैं और वही मैं कर रहा हूँ। और अब तक सक्सेसफुल इसीलिए हूँ क्योंकि इंडिया की कुंडली थोड़ी सी एक्यूरेट है और उसके अंदर मार्केट कब बढ़ेगा कब गिरेगा वो अब तक जो जजमेंट है परफेक्ट जा रहा है।
अप्रैल महीने में बोला था जून में सोलह हज़ार के नज़दीक आएगा, आ गया। अब यहाँ से बोल रहा हूँ ये साल के एंड तक मार्केट बीस हज़ार जाएगा, जो जनवरी से मैं बोल रहा हूँ। और बहुत सारे लोग और भी ये मनी मनी कंट्रोल वाले और सभी लोगों ने भी बताया है। तो मार्केट आगे बहुत ही बढ़िया है ये साल स्पेशली, और नेक्स्ट ईयर बहुत ही ख़राब है। तो दोनों चीज़ों में हमें <clears throat> अच्छा रिटर्न कमाना है, अच्छे पैसे कमाने हैं। तो जल्दबाजी किए बगैर इन्वेस्टर रहिए, ट्रेडर्स हो, इन्वेस्टर हो, सभी को इन्वेस्टर रहना है। तो जिनको समझ नहीं आ रहा है, गलतियाँ कर रहा है, वो मुझे कांटेक्ट करें, मैं उनको पूरा सर्विस दूंगा। जिनको समझ आ रहा है वो खुद से इन्वेस्टेड रह सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बाकी चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करें, मेरे दूसरे चैनल को भी डिस्क्रिप्शन में उसे भी सब्सक्राइब कर लें। और मेरे मुझे ज्वाइन करने के लिए या मेरे नॉलेज से आप अच्छा खासा गेन करना चाहते हो तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें, मैं पूरा फाइव स्टार ग्रुप का आपको डिटेल बताऊंगा क्या करना है, कैसे इन्वेस्ट करना है। ठीक है, thank you, thank you very much.